हेलो नमस्कार, मैं Dr. Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। JNU से जुड़े होने के कारण मेरे पास कई रिक्वेस्ट आए कि JNU MA Hindi विषय से प्रवेश परीक्षा की तैयारी कैसे करें, गाइडेंस की ज़रूरत है। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमने एक वीडियो लेक्चर तैयार किया है जिसमें हम देखेंगे कि JNU में प्रवेश क्यों लें और हिंदी विषय से प्रवेश परीक्षा की तैयारी कैसे करें। JNU जो कि अरावली पर्वत की श्रृंखलाओं और भारत की राजधानी में स्थित होने के कारण छात्रों के प्रति एक आकर्षण पैदा करता है। भारत का हर छात्र वहाँ पर पढ़ना चाहता है, उसका सपना होता है। अगर अपने दस वर्षों के अनुभव के आधार पर मैं ये कहूँ कि JNU कैंपस मिनी भारत है तो ये कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी, गुजरात से लेकर कोहिमा तक के छात्र पढ़ते हैं और कईयों के पढ़ने का सपना भी होता है। JNU की जो प्रवेश प्रक्रिया है वो भी अपने आप में अनोखी है। यहाँ पर क्वार्टाइल पॉइंट्स के आधार पर कुछ एक्स्ट्रा मार्क्स दिए जाते हैं जो छात्र पिछड़े क्षेत्र से होते हैं और जो फीमेल कैंडिडेट्स होती हैं उनको भी पाँच अंक एक्स्ट्रा दिया जाता है। तो इस तरीके से इनको समान अवसर प्रदान करते हुए कैंपस में जो ऊंच नीच का भेद है उसको मिटाकर सबको समान दर्जा दिया जाता है। तो ये इसकी एक खास विशेषता है। दूसरी बात यह है कि जो एडमिशन प्रोसेस है, यहाँ का जो फ़ी स्ट्रक्चर है वो भी अन्य केंद्रीय विश्वविद्यालयों की अपेक्षा औसतन कम है। सालाना तीन सौ साठ रुपये के आसपास में खर्च करने पर, ट्यूशन फ़ी खर्च कर, करने पर छात्र आराम से पढ़ सकता है। यहाँ तक कि अगर हॉस्टल में रहना चाहता है तो अलग से हॉस्टल चार्ज देते हुए, पर मंथ मेस चार्ज देते हुए आसानी से कम खर्च में रह सकता है। और JNU में पढ़ते हुए ये भी व्यवस्था की गई है कि एमसीएम के तहत स्कॉलरशिप भी दी जाती है ताकि जो भी छात्र हैं उनको आर्थिक रूप से दिक्कतों का सामना न करना पड़े। तो ये भी एक खास चीज़ है JNU के लिए। और ये ज़रूरी था बताने के लिए कि जो छात्र दूर दराज के हैं, जो JNU में एडमिशन लेना चाहते हैं, उनको ये जानकारी मिलेगी तो वो जी जान लगाकर प्रवेश परीक्षाओं की तैयारी करेंगे। ठीक है। दूसरा पॉइंट ये है कि अगर हॉस्टल्स की फैसिलिटी पर बात करें तो यहाँ पर करीब उन्नीस बीस हॉस्टल्स हैं, जिसमें कि कुछ बॉयज़ हैं, कुछ गर्ल्स हॉस्टल्स हैं, कुछ कोएड हैं जिसमें कि गर्ल्स और बॉयज़ दोनों रहते हैं, मैरिड हॉस्टल्स हैं जिसमें कि शादीशुदा लोग रहते हैं, विदेशी छात्रों के लिए अलग हॉस्टल्स हैं। तो कुल मिला जुलाकर हॉस्टल्स के काफ़ी वेरिएशन है यहाँ पर। और JNU में एडमिशन लेने वाले हर छात्र को निश्चित रूप से हॉस्टल्स मिल जाते हैं। जब तक उनको खुद का हॉस्टल रूम नहीं मिलता है तब तक वैकल्पिक रूप में उन्हें एसआर यानी सेकेंड रूममेट, टीआर यानी कि थर्ड रूममेट के रूप में व्यवस्था की जाती है, जिससे कि वे अपना रहते हैं और खान पान मेस में करते हैं, फ़ी जमा करते हैं। ठीक है, तो ये तो हॉस्टल स्ट्रक्चर हो गया। अगर हम लाइब्रेरी की बात करें तो JNU की लाइब्रेरी नौ मंजिले की है और भारत में मुझे लगता है कि इकलौती ऐसी लाइब्रेरी है जो कि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन यानी कि सातों दिन चौबीसों घंटा खुली रहने वाली लाइब्रेरी है, जिसमें कोई पाबंदी नहीं है कि कौन छात्र कब आकर पढ़ रहा है, कौन छात्र कब आ रहा है, कब जा रहा है। फ्री होके आपको वहाँ पर पढ़ाई करना है। आप एकेडमिक क्षेत्र में, रिसर्च के क्षेत्र में या फिर सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी फ्री होके वहाँ पर अध्ययन कर सकते हैं। यहाँ तक कि जो सिविल सर्विसेज की तैयारी करने वाले छात्र हैं वो मेन लाइब्रेरी के बगल में ही एक छोटी सी लाइब्रेरी जिसका नाम ही धवलपुर हाउस रखती हैं, और जो भी उसमें छात्र बैठते हैं उनको भावी प्रशासनिक अधिकारी के रूप में देखा जाता है। तो ये खूबसूरती है उस कैंपस की। अगर ढाबाज और कैंपस की कैंटीन्स की बात करें या फिर पीएसआर की बात करें या जो वहाँ पर इकलौती एक स्टेडियम है जहाँ पर लोग टहलने के लिए जाते हैं, दौड़ने के लिए भी जाते हैं, योगा इत्यादि भी करने जाते हैं, और कोई बड़ा फंक्शन होता है तो उसका भी आयोजन उस फील्ड में होता है, इकलौती फील्ड है वो। ठीक है, तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि JNU को अन्य कैंपस से अलग बनाती हैं। और वातावरण, जो लाइब्रेरी का जो वातावरण है वो पढ़ने के दृष्टिकोण से सबसे अनुकूल है। कई बार तो उस लाइब्रेरी को लोग देखने के लिए आते हैं, जो कि कभी दिल्ली का टूर करने आते हैं, ऐतिहासिक जगहों को देखने के लिए आते हैं, वे नई JNU की लाइब्रेरी को देखने के लिए जाते हैं। और एक खूबसूरती इस लाइब्रेरी की ये भी है कि पढ़ते वक्त अगर किसी भी छात्र की पेन भी गिर जाए तो मालूम चल जाता है कि किस कुर्सी पर बैठे हुए छात्र की पेन गिरी है। तो अब अनुमान आप लगा सकते हैं। इसलिए एंट्रेंस की अच्छे से तैयारी कीजिए ताकि ऐसे वातावरण में आपको पढ़ने का मौका मिले। और जितने भी छात्र हैं वो सब बहुत ही एक तरीके से सहयोगात्मक रवैया अपनाने वाले हैं। और राजनीतिक जो स्टूडेंट संगठन हैं वो सब तो अपना अच्छा व्यवहार करते ही हैं, बाकी और जो आम छात्र हैं वो भी बहुत ही सहयोगात्मक रवैया अपनाते हैं। ठीक है, तो इसीलिए कहा जाता है कि JNU से लोग निकल जाते हैं लेकिन लोगों के मन से JNU कभी नहीं निकलता है। तो भला इस कैंपस में कौन नहीं पढ़ना चाहेगा।
तो हिंदी साहित्य से अगर एमए करना चाहता है कोई और JNU में एडमिशन लेना चाहता है, तो पहली बात तो ये है कि JNU में बीए स्तर पर हिंदी नहीं पढ़ाई जाती है, सीधे शुरुआत होती है एमए से। तो आप कहीं से भी बीए किए हों, एमए का फॉर्म आराम से भर सकते हैं, बस आपको प्रवेश परीक्षा पास करना है। दूसरी बात यह है कि प्रवेश परीक्षा अब ऑनलाइन होने लगी है और इसको एक ख़ास एजेंसी एनटीए कराती है, जो कि यूजीसी नेट का भी एग्ज़ाम कराती है। तीसरी बात यह है कि पिछले दो साल से ही ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम हो रहे हैं। इसके पहले जो एग्ज़ाम होता था वो सब्जेक्टिव हुआ करता था, उसमें पांच प्रश्न पूछे जाते थे और उस पेपर को JNU का ही कोई टीचर या प्रोफेसर वहाँ के बनाते थे। ठीक है, अब इस समय ये नहीं बताया जा सकता कि पेपर JNU के टीचर्स बनाते हैं या फिर जो एजेंसी जिसे दिया गया है वो बनाती है। फिर भी हम एक अनुमान के तौर पर और गाइडेंस के हिसाब से इसकी तैयारी करने की सलाह देंगे। पहले हम थोड़ा सा इसके ऐतिहासिक महत्व पर विचार कर रहे थे कि पहले कैसे एंट्रेंस होता था, अब कैसे होने लगा है। ठीक है, तो जो लोग इसमें परीक्षा देना चाहते हैं और उन उनमें मैंने दो कैटेगरीज रखी है। जो अधिक समय लेकर पढ़ना चाहते हैं उनके लिए अलग किताब बताऊंगा और जो कम समय लेकर पढ़ना चाहते हैं उनके लिए अलग किताब है। मुझे मालूम है कि कम समय पढ़ने वालों की संख्या ज़्यादा है, फिर भी कई बार क्या होता है कि कोई बच्चा एंट्रेंस दिया और पास नहीं हुआ, उसके पास फिर अगले साल देने का मौका होता है। तो इन दोनों को मैंने ध्यान में रखा है। तो पहले मैं अधिक समय वाले पर बात करूंगा। अधिक समय वाले के लिए पहली किताब का नाम है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास। दूसरी किताब है डॉक्टर नगेंद्र की हिंदी साहित्य का इतिहास। तीसरी किताब है डॉक्टर बच्चन सिंह की हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास। चौथी किताब है डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी की हिंदी साहित्य का सरल इतिहास। पांचवी किताब है डॉक्टर रामचंद्र तिवारी की हिंदी गद्य का इतिहास। तो इनको पढ़ना है और बाकी काव्यशास्त्र और भाषा विज्ञान को भी अपने ध्यान में रखना है। ठीक है, और जो कम समय में अध्ययन करना चाहते हैं उनके लिए दो वस्तुनिष्ठ किताबों के बारे में मैं बताऊंगा। पहली किताब का नाम है हिंदी भाषा और साहित्य का वस्तुनिष्ठ इतिहास, गोविंद पांडे और सरस्वती पांडे, काफ़ी चर्चित किताब है। और दूसरी किताब इसी में है डॉक्टर उमेश तिवारी की हिंदी साहित्य का सूचना परक इतिहास। तो इन दो किताबों को आप कम समय में पढ़ सकते हैं। बाकी प्रैक्टिस के लिए आपको एनटीए की वेबसाइट पर जाकर mock test देखना होगा, जिसमें कि JNU के पुराने पेपर्स भी हैं और किस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं उसका भी आपको एक अनुमान लगेगा।
practice set में ही आप जो UGC नेट का पेपर हिंदी का होता है उसे भी आप देख सकते हैं, या फिर अन्य विश्वविद्यालयों में जहाँ पर एमए की प्रवेश परीक्षा ऑब्जेक्टिव पैटर्न पे होती है, जिसमें कि BHU, DU, Jamia, Hyderabad universities मुख्य रूप से उनका मैं नाम ले सकता हूँ। उनकी वेबसाइट से जाकर आप पेपर डाउनलोड कर सकते हैं और अपना अध्ययन कर सकते हैं। और आखिरी और सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आपको JNU के एमए हिंदी का पाठ्यक्रम मिल जाए तो सबसे बेहतर रहेगा। उससे आपको एक अनुमान लगेगा कि एमए में क्या-क्या पढ़ाया जाता है। ख़ासतौर से एमए से ही हिंदी की शुरुआत होती है, तो आपको एक आइडिया लगेगी कि विमर्श कौन-कौन से पढ़ाए जाते हैं, हिंदी साहित्य का इतिहास किस दृष्टिकोण से पढ़ाया जाता है, उपन्यास कौन-कौन से लगे हैं, कहानियाँ कौन-कौन से लगी हैं, मुख्य रूप से कवि कौन-कौन से शामिल हैं। ठीक है, तो इस इन चीज़ों का आपको अनुमान होगा, उस हिसाब से आप तैयारी कर सकते हैं। बाकी जिन किताबों का मैंने नाम बताया उनको आप अपने पास रख सकते हैं और जो practice set के बारे में मैंने बताया उनको भी अपने पास रख सकते हैं। इस तरीके से आप हिंदी विषय की तैयारी कीजिए और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ज़रूर प्रवेश परीक्षा में सफल होंगे। एक चीज़ और ध्यान देने की बात है कि जब लिखित परीक्षा हुआ करती थी तो उसमें उत्तर लिखने की कला और अभिव्यक्ति की जो क्षमता होती थी उसको देखा जाता था। ठीक है, कई बार देखने में आता था कि कई स्टूडेंट्स परीक्षा देकर आते थे और बोलते थे इस प्रश्न को मैंने 20 पेज में लिखा है, जबकि उसको लिखना रहता था 3 से 4 पेज में, लेकिन लगता था कि एक ही प्रश्न का उत्तर देके खूब अच्छा नंबर पा सकते हैं। तो इस तरीके से कई बच्चों को तो लिखने में ही समझ में नहीं आता था कि किसका उत्तर कितने पेज में देना, तो ऑलरेडी फेल हो जाते थे। लेकिन जब ऑब्जेक्टिव पैटर्न शुरू हो गया है तो हर बच्चा समझ जाए कि फाइट देने की लाइन में रहेगा, किसी को कमतर नहीं आंकना है। तो और इनडायरेक्टली ये परीक्षा काफ़ी टफ हो चुकी है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको सब्जेक्टिव भी पढ़ना है और साथ में कैसे ऑब्जेक्टिव प्रश्न बन सकते हैं उनको भी पढ़ना है। तो जितनी भी चीज़ें मैंने बताया उन सारी चीज़ों को आप ध्यान में रखिए, तो निश्चित तौर से सफलता मिलेगी। कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइए कि ये आपको गाइडेंस कैसा लगा। मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।